Hello everyone and a warm welcome to Achievers YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का achievers के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हो दोस्तों? मैं आशा करता हूँ कि शानदार तरीके से आप लोग अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपने सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। दोस्तों, आज मैं आप लोग के समक्ष ntpc से संबंधित क्वेश्चन कराने वाला हूँ। ये ntpc का क्वेश्चन कराने का उद्देश्य आप लोग का जो ntpc का एग्जाम अभी नज़दीक आ गया है उसके लिए कराया जा रहा है। आज जो हो रहा है वो सेट नंबर फोर हो रहा है। इसके पहले सेट नंबर थ्री तक हो चुका है जो चौहान सर के द्वारा कराया गया है, और चौहान सर के एब्सेंस में ये सेट को मुझे लाने पड़ रहा है। दोस्तों, जो ntpc का एग्जाम होने वाला है उसमें जो जीके जीएस का वेटेज है और विषय के कंपेरिजन में और विषय के तुलना में जीके जीएस का वेटेज ज़्यादा है, ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं। अब जिनका जीके जीएस अच्छा रहेगा वो आराम से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। मैथ्स और रीजनिंग का जिस तरीके से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो हलवा है, वो सारे लोग कर लेंगे। तो जो जीके जीएस का क्वेश्चन कर रहे हैं उन्हीं का ज़्यादा रिजल्ट होने का चांसेस होगा। तो इसी सब, यही सब चीज़ को देखते हुए हमारी टीम के द्वारा ये निर्णय लिया गया कि ntpc का जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हुआ है वो करा दूं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने का सिर्फ यही उद्देश्य रहता है कि एग्जाम का पैटर्न पता चल सके, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और यही एक सही तरीका भी है एग्जाम में अच्छा करने का, बेस्ट तरीका है कि प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन आप बना डालो। तो यही सब चीज़ों के लिए ये निर्णय लिया, लिया गया और आप लोगों के लिए ये ntpc का बैच स्टार्ट किया गया। ठीक है, तो आप लोग से निवेदन है कि वीडियो को लास्ट तक बने रहिए और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। ठीक है, अभी तक जो नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले एवं बेल आइकन को दबा ले ताकि आने वाली सभी रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, आपसे एक लास्ट रिक्वेस्ट रहेगा कि जो प्यार आपने चौहान सर को दिया उससे कम तो मुझे बिल्कुल ना दें, ज़रूर उनके इतना ही मुझे सराहें और अपना कमेंट में अपना राय ज़रूर दें। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक गतिशील वस्तु अनिवार्य रूप से प्राप्त करती है। तो जो गतिशील वस्तु होता है वो क्या प्राप्त करती है? वो एक वो गतिज ऊर्जा प्राप्त करती है। अब गतिज ऊर्जा क्या होता है?
तो गतिज ऊर्जा किसी वस्तु में उसकी गति के कारण कार्य करने की जो क्षमता आ जाती है उसे उस वस्तु का गतिज ऊर्जा कहते हैं। अब गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? तो उसका होता है के ई बराबर हाफ एम we square, ठीक है। और इसमें एम जो होता है वो द्रव्यमान होता है और वस्तु वी जो रहता है वो वेग रहता है, ठीक है। तो ये हाफ एम we square. अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा एक पर्सनल कंप्यूटर की कंप्यूटिंग करता है? ये सीपीयू जो है वो पर्सनल कंप्यूटर का कंप्यूटिंग करता है। सीपीयू को ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं। जो सीपीयू होता है वो कंप्यूटर का ब्रेन होता है और सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यह कंप्यूटर के अन्य पार्ट्स को मैसेज भेजता है, संदेश देता है। जिस तरीके से हमारा ब्रेन है, अब हमें हमारे पैर में कोई चीज़ चुभ गया तो ब्रेन नोटिफिकेशन देता है कि अरे तुम्हारा पैर में कुछ चुभा है, कहीं मेरा हाथ कट गया तो ब्रेन कहता है देखे तुम्हारा हाथ कटा है। तो उसी तरीके से जो सीपीयू है वही हर कुछ को कंट्रोल करता है। जो भी कंप्यूटर होता है उसको कंट्रोल करने का काम सीपीयू का होता है। यही कंप्यूटिंग करता है कौन? सीपीयू करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो 5 जून को मनाया जाता है। यह हर वर्ष संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित यह दिवस पर्यावरण के प्रति वैश्विक स्तर पर राजनीतिक और सामाजिक जागृति लाने के लिए मनाया जाता है। यह पहली बार 1973 में पर्यावरण विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया गया था। और इस बार का जो पर्यावरण दिवस मनाया गया उसका थीम था टाइम फॉर नेचर। क्या था? Time for nature. अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैव प्रौद्योगिकी बायोटेक्नोलॉजी का तात्पर्य क्या है? तो इसका आंसर है औद्योगिक प्रक्रिया में सजीवों का उपयोग। यहाँ पे सजीवों लिखा गया, गलती लिखा गया, तो सजीवों का उपयोग, ठीक है। जैव प्रौद्योगिकी को जैव तकनीकी भी कहते हैं और इस विषय में अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग और तकनीकी यानी टेक्नोलॉजी के डाटा और तरीकों को जीवों और जीवनों यंत्रों से संबंधित अध्ययन और समस्या के समाधान के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। ये जैव प्रौद्योगिकी हो गया। इसमें आपका अभियांत्रिकी और तकनीकी के बारे के डाटा के तरीकों को बारे में पढ़ा जाता है, इसके बारे में इसका अध्ययन किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, BIOS का पूरा नाम क्या है? यानी BIOS का फुल फॉर्म पूछ रहा है, ठीक है। तो BIOS भी कंप्यूटर का ही एक टर्म है, ठीक है। इसका फुल होता है B for basic, I for input, O for output और S for system. ये निर्देश कंप्यूटर में एक चिप के रूप में होता है और इसका बनाने का उद्देश्य होता है कि डिस्क को फेल होने से रोकना, मतलब जो डिस्क फेल होता है उसके होने से रोकना, ये बी आई ओ एस का बनाने का उद्देश्य होता है, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन तरफ मूव करते हैं। ऊंचाई पे उड़ते हुए विमान के केबिन के अंदर का दबाव होता है तो क्या होता है? तो बाहर की तुलना में अधिक होता है। जब ऊंचाई में उड़ता हुआ विमान का केबिन के जो अंदर होता है वो दबाव वो बाहर की तुलना में अधिक होता है। अब ये क्यों होता है ये देखते हैं। तो ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के, के केबिन के अंदर का दबाव बाहर की तुलना में अधिक होता है, जिससे यात्री और क्रू मेंबर अच्छा फील कर सके, अच्छा महसूस कर सके। अगर दबाव कम रहेगा तो इंसान के स्वास्थ्य के लिए काफ़ी हानिकारक हो सकता है। अगर ऊंचाई पर दबाव कम होगा तो हाइपोक्सिया और बैरोट्रोमा जैसी कई बीमारी होने का खतरा रहता है। तो इसलिए बाहर की तुलना में दबाव अधिक रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूचना का अधिकार आरटीआई किस वर्ष लागू हुआ था? सूचना का अधिकार जो है अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये 2005 में लागू हुआ था। और इसका लागू करने का उद्देश्य क्या है वो सब जानते हैं। तो सूचना का अधिकार मतलब होता है सूचना पाने का अधिकार, यानी राइट टू इंफॉर्मेशन। कुछ भी हो रहा है, कुछ भी घट हो रहा है, कुछ भी घट रहा है देश में, कोई भी चीज़ हो रहा है, कोई भी स्कीम आया, कुछ भी चीज़ आया, तो हम लोग सिटीजन को जानने का पूरा पूरा अधिकार है, ठीक है। और इस अधिकार के द्वारा राष्ट्र अपने नागरिकों को अपने कार्य और शासन प्रणाली के बारे में सूचना का प्रदान करती है। यह जो है 12 मई 2005 को संसद में पारित हुआ था और देश में इंप्लीमेंट हुआ। इसका उद्देश्य शासन व्यवस्था को पारदर्शिता एवं भ्रष्टाचार को मुक्त बनाना है और यह आर्टिकल उन्नीस एक के तहत संविधान में जोड़ा गया, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ग्लूकोमीटर के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ग्लूकोमीटर तो यह एक चिकित्सक उपकरण है, यह एक गैर चिकित्सक उपकरण है, इसका उपयोग हवा के ऑक्सीजन के स्तर पर माप, तो इस, ये जो है वो एक चिकित्सक उपकरण है। ग्लूकोमीटर नाम से पता चल रहा है, ग्लूको यानी ग्लूकोज, आपको नाम से ही ये पता चल रहा है, ठीक है। तो इसके द्वारा रक्त में यानी ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा मापी जाती है, ठीक है। यह उपकरण मधुमेह रोगियों यानी डायबिटीज लोगों के लिए काफी लाभदायक होता है और इसका यूज मधुमेह रोगी जो होते हैं, जो डायबिटीज पेशेंट होते हैं, वो खुद जांच कर सकते हैं। इसके मतलब यूज के लिए आपको डॉक्टर पास जाना नहीं पड़ेगा। तो ये जो है ग्लूकोमीटर है, यह एक चिकित्सक उपकरण है जिससे बॉडी, जो जिससे मतलब आपका ब्लड का ग्लूकोज का मात्रा मापा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ध्यान दीजिए कौन सा कथन असत्य है। एग्जाम में ऐसा सा टर्म होता है जहां पे लोग गलती करते हैं, कहीं कहीं रहेगा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। अगला इंसान जो होता है वो इतना फ्लो में रहता है कि सही है समझ लेता है, नहीं को बिल्कुल कंसिडर ही नहीं करता है। तो चाहिए कि एग्जाम में बिल्कुल होशो हवास में जाए और एग्जाम को बारीकी से हर एक क्वेश्चन को पढ़े, क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है वो बिल्कुल देखना पड़ता है। तो यही सब सिली मिस्टेक आपका जो सही नंबर आप आराम से कर सकते हो वो गलती कर दोगे। ठीक है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। काफी सरल क्वेश्चन है, ऑप्शन इसका काफी सरल बना दिया है। इसमें है कि मैंग्रोव आम प्रदान करता है, इसका ऑप्शन गलती से ये हाईलाइट हो गया, इसका आंसर ये है, ये यानी ये कथन असत्य है। मैंग्रोव वन के बारे में बात हो रहा है तो मैंग्रोव वन आम प्रदान करते हैं, तो ये बिल्कुल नहीं है। मैंग्रोव वन आम से कोई मतलब मतलब नहीं है। मैंग्रोव जब जैव विविधता को बनाए रखता है, बिल्कुल सही चीज है। मैंग्रोव बाढ़ को भी मेंटेन करता है, जहाँ जहाँ कहीं बाढ़ आड़ आता है तो मैंग्रोव वन अगर लगा रहता है तो उससे क्या है, बाढ़ को भी कंट्रोल करता है। शहरीकरण के कारण मैंग्रोव नष्ट हो रहे हैं, बिल्कुल जिस तरीके से दुनिया जहान इस तरीके से बढ़ रहा है, शहरीकरण हो रहा है, हर जगह लोग बस रहे हैं, जितने जनसंख्या बढ़ रहा है उससे मैंग्रोव नष्ट हो रहा है, यानी शहरीकरण के कारण मैंग्रोव नष्ट हो रहा है। तो ये जो तीन ऑप्शन है, ये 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 तीनों सत्य है, यानी ऑप्शन ये असत्य है। ठीक है, मैंग्रोव के बारे में देखते हैं। जो मैंग्रोव होते हैं, मैंग्रोव पौधे या पेड़ होते हैं, ठीक है, और ये खारे पानी के तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ये उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये था आपके मैंग्रोव वन के बारे में। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश में स्थित वैश्विक विरासत स्थल भीमबेटका किस लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका किस लिए प्रसिद्ध है? ये पाषाण आश्रय यानी रॉक शेल्टर के लिए प्रसिद्ध है। अब देखते हैं भीमबेटका के बारे में। तो भीमबेटका को 2003 में विश्व विरासत के सूची में डाला गया था। ठीक है, भीमबेटका भारत के मध्य प्रदेश राज्य के रायसीना जिला में है, रायसीना जिला में है। ठीक है, उसके बाद से जो कि भोपाल से लगभग 40 किलोमीटर साउथ में है। ठीक है, यह पूरा पाषाणिक आवासीय पूरा स्थल है। यहाँ के गुफाओं से मानव निवास की जानकारी मिलती है एवं यहाँ के प्राचीनतम चित्रकारी का भी साक्ष्य मिलता है। यहाँ से मानव निवास का जानकारी मिलता है और यहाँ से प्राचीनतम चित्रकारी का भी साक्ष्य मिलता है जो आदि मानव द्वारा बनाया गया था। यह जो चित्रकारी है वो पूरा पाषाण काल से मध्य पाषाण काल के समय का माना जाता है। ये जो पूरा जो पाषाण आश्रय है, रॉक शेल्टर, यहाँ पे चित्रकारी का उल्लेख मिला है, मानव मानव जो मानव निवास करते थे उसका मिला है। तो ये आपका पूरा पाषाण और मध्य पाषाण काल के बीच का टेन्योर रहा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस वर्ष में, सॉरी इस वर्ष नहीं, ये किस वर्ष है, गलती से यहाँ पे इस वर्ष लिखा गया है। किस वर्ष में कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई को संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया, नोबेल का शांति पुरस्कार दिया गया है? तो ये 2014 में कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई को संयुक्त रूप से नोबेल का शांति पुरस्कार दिया गया। अब देखते हैं कैलाश सत्यार्थी के बारे में। तो ये कैलाश सत्यार्थी जो थे एक भारतीय बाल अधिकार कार्यकर्ता और बाल श्रम के विरुद्ध पक्षधर थे। इनका कहना है कि बाल श्रम लीगल नहीं है। इनका क्या कहना है, सभी लोग कहना है ये बिल्कुल इलीगल है। बाल श्रम जब बच्चे को पढ़ने का समय होता है, जब बच्चे का भविष्य बनने का समय होता है, आप उस समय उससे श्रम कराओगे, उस समय से उसको आप अच्छे संस्कार नहीं दोगे, उस समय आप उसको अच्छे शिक्षा नहीं दोगे, तो वो तो आगे उसका फ्यूचर तो बिल्कुल खराब ही होगा ना। तो ये बाल श्रम के विरुद्ध पक्षधर थे, मतलब ये बाल श्रम नहीं होना चाहिए। इन्होंने 1980 में बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना की थी। वर्ष 2014 में पाकिस्तान की नारी शिक्षा कार्यकर्ता मलाला यूसुफजई के साथ नोबेल का शांति पुरस्कार इन्हें दिया गया था। अब ये नोबेल का शांति पुरस्कार है, यह नॉर्वे से दिया जाता है। और आखिरी वर्ष जो इधर जो लास्ट वर्ष जो था, जब जो मिला था, इस बार नोबेल शांति पुरस्कार मिला था, वो 2018 में मिला था। और महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा को विरोध करने वाले नादिया मुराद और डेनिस मुकवेज को, मुकवेग को ये नोबेल का शांति पुरस्कार 2018 में मिला था। किनको मिला था? नादिया मुराद और डेनिस मुकवेग को। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। सामान्यतः निम्नलिखित में कौन सा कैंसर का कारण नहीं है? तो इसमें ट्रांसमिशन जो है वो कैंसर का कारण नहीं है। पर्यावरणीय कारण बिल्कुल है, अनुवांशिक उत्परिवर्तन, अनुवांशिक संशोधन, जिनका जो संशोधन करता है, जिनमें कुछ ज़्यादा उपयोग करवा लिया कि हमको सुंदर दिखना है, ये करना है, वो करना है, तो उससे हो सकता है। अनुवांशिक उत्परिवर्तन उससे भी होता है। और पर्यावरणीय कारण, पर्यावरण भी जिस तरीके से दूषित होते जा रहा है, जितने हम लोग अनअवेयर रह रहे हैं, गंदगी फैला रहे हैं, ये चीज़ पूरे मतलब बिल्कुल अनअवेयर रहे हैं, कोई दुनिया जहाँ जहाँ से मतलब नहीं है, कुछ भी करना है, तो इससे भी हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी हानिकारक है। तो ये इससे भी कैंसर कारण हो सकता है, लेकिन ट्रांसमिशन से बिल्कुल कैंसर कारण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, डिबगिंग प्रक्रिया क्या है? ये डिबगिंग प्रक्रिया क्या है? ये डिबगिंग जो है ये भी कंप्यूटर का टर्म है। देख लीजिए, कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यानी आप लोग को कंप्यूटर का भी क्वेश्चंस पढ़ना है, एग्जाम में अच्छा करना है तो कंप्यूटर का भी टर्म आपको समझना पड़ेगा, कंप्यूटर का भी क्वेश्चन करना पड़ेगा। ठीक है, जो डिबगिंग प्रक्रिया है वो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और सिस्टम को जो दोष होता है, जो भी गलत होता है, दोषों को दूर किया जाता है, जो भी गलती होता है उसको ये कंट्रोल करता है डिबगिंग प्रक्रिया। इससे कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर और सिस्टम के दोषों को दूर किया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस नहीं है? ये नहीं पे फोकस दीजिएगा, ठीक है। एग्जाम में आप जाते हो चिल मार के, बिल्कुल ध्यान नहीं देते हो, आराम से क्वेश्चन कर रहे हो फ्लो फ्लो में, और नहीं नहीं देखे, अब नहीं नहीं देखे तो खतरा तो हो ही जाएगा। तो बिल्कुल कंसंट्रेशन बना के एकदम आराम से जाना है और बिल्कुल हर क्वेश्चन को आराम आराम से पढ़ना है, ताकि आप क्वेश्चन का टर्म जान जाए और क्या कह रहा है, नहीं है हाँ है, वो चीज़ को समझ सके। आप इतना दक्ष है कि आप क्वेश्चन को सही कर सकते हो। बहुत ईजी लेवल क्वेश्चन रहता है जो आप सही कर सकते हो, लेकिन उसमें नहीं लग गया ना तो बिल्कुल आपका मीटर पर गुल कर देता है, ठीक है। तो आप ध्यान दीजिएगा, तो कह रहा है निम्नलिखित में कौन सी एक गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो हाइड्रोजन जो है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है। अब देखते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है। तो जो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है वो नेचुरल प्रक्रिया है, ठीक है, जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें वातावरण का तापमान बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यानी वातावरण का तापमान बढ़ाने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। इसमें सबसे ज्यादा उत्सर्जन कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, उसके बाद नाइट्रस ऑक्साइड का, मीथेन का, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, बाष्प एवं ओजोन का होता है। तो ये था आपका 14 क्वेश्चन ग्रीन हाउस गैस के बारे में। अब अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है? रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है, यानी क्वेश्चन कर रहा है कि जिसमें रंग भी है गंध भी है, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है कि रंगहीन एवं गंधहीन नहीं है, तो नाइट्रोजन जो है उसमें भी रंगहीन, ये, ये रंगहीन होता है, गंधहीन भी होता है। हाइड्रोजन में भी कोई रंग नहीं होता है, कोई गंध नहीं होता है। ऑक्सीजन में भी कोई रंग कोई गंध नहीं होता है। जो क्लोरीन है इसमें रंग भी होता है और ये इसमें गंध भी होता है। क्लोरीन जो है वो येलो ग्रीन गैस होता है एवं इसमें गंध, गंध इसमें मतलब गंध अवेलेबल होता है। बाकी सारा जैसे नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन ये सब रंगहीन और गंधहीन होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो बिस्मार्क ऑफ इंडिया वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है। तो अब ये इन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया क्यों कहा गया, ये जानना हमको जरूरी है। तो वल्लभ भाई पटेल को बिस्मार्क ऑफ इंडिया इसलिए कहा जाता है, जिस प्रकार से बिस्मार्क ने जर्मनी का एकीकरण किया था, जर्मनी के एकीकरण में उनका महत्वपूर्ण भूमिका था बिस्मार्क जी का, उसी तरीके से भारत के एकीकरण में वल्लभ भाई पटेल के भी अहम योगदान था, ठीक है। इसीलिए इन्हें बिस्मार्क ऑफ इंडिया कहा जाता है। पहले भारत में बहुत राज रजवाड़े थे, बहुत प्रोविंसेस थे, तो उसको एकीकृत करके राज्य के रूप में दर्जा, जो राज्य को एक मिला, एक मिलाने का काम ये आपका वल्लभ भाई पटेल के द्वारा ही किया गया था। और इन्हीं के नाम से अभी कुछ दिन पहले, बहुत पहले न्यूज़ में था स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, इन्हीं के, इन्हीं के लिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाया गया, इन्हीं का प्रतिमा है, वो एक सौ बेरासी मीटर ऊंची प्रतिमा है, ठीक है, जिसको राम वी सुतार के द्वारा डिजाइन किया गया था। और ये आपका कहाँ है, इसका आप लोगों को कमेंट में आंसर देना है, ठीक है। ये किस नदी के किनारे है, कहाँ है, वो आप लोगों को कमेंट में आंसर देना है। इन्हीं के जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाते हैं। और राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है, तो 31 अक्टूबर को इनका जन्मदिन के अवसर पर राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व तंबाकू निषेध दिवस है वो 31 जून को हर साल मनाया जाता है। विश्व तंबाकू निषेध दिवस पूरे विश्व में 31 मई को मनाया जाता है, जिसे डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 1987 में घोषित किया गया था, ठीक है।
अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा जानना नहीं था। क्वेश्चन है कि ओलंपिक में बैडमिंटन पदक जीतने वाले पहला भारतीय कौन थे? तो ये साइना नेहवाल जी हैं, जो कि ओलंपिक में बैडमिंटन, ओलंपिक के बैडमिंटन में पहले बार पदक जीतने वाले ये खिलाड़ी बने थे, ठीक है। यह पहली बैडमिंटन प्लेयर है जिन्होंने ओलंपिक में पदक प्राप्त पदक प्राप्त किए थे, ठीक है। यह हिस्ट्री यानी ये जो ग्लोरी है, इन्होंने 2012 के लंदन ओलंपिक में बैडमिंटन के महिला एकल स्पर्धा में कांस्य पदक प्राप्त करते हुए रखा था, रचा था, ठीक है। कांस्य पदक इन्होंने जीता था। कब जीता था? 2012 के आपका लंदन में जो ओलंपिक हुआ था वहां, ठीक है। ये था साइना नेहवाल जी के बारे में था। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। यह कथन किस मानव के लिए छोटा सा कदम मानवता के लिए एक बड़ी सी छलांग है, किसके द्वारा कहा गया था? यह जो कथन था किसी मानव के लिए यह छोटा सा कदम मानवता के लिए सबसे बड़ी छलांग है, किसके द्वारा कहा गया था? तो ये नील आर्मस्ट्रांग के द्वारा यह कहा गया था। ये जो नील आर्मस्ट्रांग थे वो अमेरिकी खगोल यात्री थे। ये चंद्रा ये चंद्रमा पर अपने कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे, नील आर्मस्ट्रांग जी, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो द्वारा 2019 से 20 में प्रक्षेपित किए जाने वाले अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो इसका नाम आदित्य है, जो कि सूर्य के अध्ययन के लिए इसरो के द्वारा 2019-20 में प्रक्षेपित किया गया था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ओस्टियोपोरोसिस किस अंग से संबंधित है? जो ओस्टियोपोरोसिस है वो हड्डी से संबंधित है। अब ओस्टियोपोरोसिस क्या है इसके बारे में जानते हैं। तो ओस्टियोपोरोसिस एक हड्डी रोग है जिससे फ्रैक्चर का खतरा बढ़ जाता है, यानी बोन में फ्रैक्चर का खतरा इसमें बढ़ जाता है ओस्टियोपोरोसिस से, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इसमें बोन में बोन मिनरल्स की कमी हो जाता है, हड्डी में जो खनिज का कमी के कारण बोन काफी कमजोर पड़ जाता है और इससे हड्डी आपका इफेक्टेड हो जाएगा। तो ये ऑस्टियोपोरोसिस है जो कि हड्डी से संबंधित है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता पूर्व भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहला महिला अध्यक्ष कौन थी? तो ये एनी बेसेंट जी थी, जो कि स्वतंत्रता पूर्व भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहला मध्य पहला महिला अध्यक्ष बनी थी। यह जो थे 1917 में कोलकाता अधिवेशन में ये अध्यक्ष बने थे एनी बेसेंट जी, ठीक है। अब इसमें कुछ ज्यादा और पढ़ना नहीं है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। मंगल ऑर्बिटर मिशन मंगलयान को किस वर्ष प्रक्षेपित किया गया था? तो ये 2013 में प्रक्षेपित किया गया था। अब मंगलयान के बारे में जानते हैं, तो मंगलयान भारत का प्रथम मंगल अभियान है। यह भारत के ग्रहों के बीच प्रथम मिशन है, ठीक है। यह जो मंगलयान है यह आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण सी ट्वेंटी फोर के द्वारा सफलतापूर्वक छोड़ा गया था। अब मंगलयान के बारे में आपको और विशेष जानकारी प्राप्त करना है तो यूट्यूब पे जाइए और मिशन मंगल मूवी देख लीजिए, आपको मंगलयान के बारे में सारे फैक्ट्स पता चल जाएंगे। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ में है? तो भारत की जो सबसे लंबी सीमा है वो बांग्लादेश के साथ में बनाता है। ठीक है, बांग्लादेश के साथ भारत के पांच राज्यों की सीमा साझा करता है, जिनमें असम, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय और वेस्ट बंगाल है। और ये भारत के साथ चार हजार छियानवे किलोमीटर का बाउंड्री शेयर करता है। ठीक है, अब इससे जुड़े और कुछ फैक्ट देख लेते हैं। जैसे अब आपका सबसे लंबा सीमा किस किस देश का जुड़ा, ये घटते क्रम में हम देख लेते हैं कि और कौन कौन से देश है जिसका बांग्लादेश का सबसे ज़्यादा हो गया, चार या छियानवे हो गया, और किसका किसका है। तो एक ट्रिक है, बचपन में बीए, ये मेरे द्वारा नहीं दिया गया है, ये मैं कहीं पढ़ा था, कहीं मैं देखा था फेसबुक फेसबुक पे, तो वहाँ पे था कि बचपन में बीए यानी ब फॉर बांग्लादेश, च फॉर चीन, प फॉर पाकिस्तान, न फॉर नेपाल, म for Myanmar, B for Bhutan और ए फॉर अफगानिस्तान। इसका ये घटते क्रम है, सबसे ज़्यादा बांग्लादेश से करेगा, उसके बाद चीन से, उसके बाद पाकिस्तान से, उसके बाद नेपाल से, उसके बाद म्यांमार से, उसके बाद भूटान से, उसके बाद अफगानिस्तान। यानी ब, च, प और न और मे और बी ए, तो बी फॉर बांग्लादेश हो गया, ए फॉर आपका sorry B B A for मतलब बांग्लादेश हो गया, सी फॉर चाइना हो गया, पी फॉर पाकिस्तान हो गया, उसके बाद से फिर आपका न फॉर नेपाल हो गया, और उसके म फॉर म्यांमार हो गया, और बी फॉर भूटान हो गया, यहाँ बी फॉर भूटान हो गया, और ए फॉर अफगानिस्तान हो गया। तो ये कुछ घटते क्रम में है जिसका बाउंड्री भारत से शेयर करता है, किसका कितना कितना करता है, बांग्लादेश का कितना करता है, चार हजार छियानवे। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में कौन भारत रत्न से सम्मानित नहीं है? तो इनमें ए आर रहमान जी जो हैं वो भारत रत्न से सम्मानित नहीं है। बाकी आपके एम एस सुब्बालक्ष्मी जी जो हैं वो भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम शास्त्रीय गायिका थी। ठीक है, उसके बाद लता मंगेशकर जी हैं, ये थोड़ा सा इनका कौन से वर्ष में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया तो ये जानना जरूरी है। इन्हें 2001 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो ए आर रहमान जी को भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया, भीमसेन जोशी जी को भी दिया गया, वो भी म्यूजिक से संबंधित है, बस ए आर रहमान जी को भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की दूसरी सबसे बड़ी लंबी नदी कौन सी है?
दूसरी सबसे लंबी नदी पहली कौन है ये आप बताइएगा, आप लोग सबको पता होगा, लेकिन फिर भी कमेंट में आप लोग आंसर दीजिए कि पहली सबसे लंबी नदी कौन है। दूसरी जो है वो सबसे लंबी नदी गोदावरी है, ठीक है। यह जो है नदी गोदावरी है, यह दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी है, इसको वृद्ध गंगा भी कहते हैं। ये जो नदी है पश्चिम घाट से, पश्चिम घाट के पर्वत श्रेणी त्रिम्बकम पर्वत से निकलती है। त्रिम्बकम पर्वत से ये गोदावरी आपकी निकलती है। इसकी लंबाई 1450 किलोमीटर है, ठीक है। यह जो नदी है इसे लाभान्वित कौन कौन राज्य है ये देख लेते हैं। तो इससे महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और ओडिशा, ये कुछ राज्यों में बहती है, ठीक है। और उसके बाद बहते बहते बांग्ला, बंगाल की खाड़ी में ये गिर जाती है। अब इसका गोदावरी का बात है तो गोदावरी से जुड़े और भी फैक्ट कुछ कुछ हैं, जैसे कि इसका सहायक नदी कौन कौन है, तो कुछ प्रमुख नदियां हैं, उसका मैं नाम बता देता हूँ। बाणगंगा, प्रणहिता, इंद्रावती और मंजीरा, ये कुछ कुछ प्रमुख नदी, चार पांच नदी है जो मुझे याद था वो मैं सारा आपको बता दिया, ठीक है। तो ये था आपका दूसरी सबसे लंबी नदी जो कि गोदावरी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूनेस्को का विश्व विरासत स्थल विक्टोरिया मेमोरियल हॉल किस भारतीय शहर में है? ये कोलकाता में है विक्टोरिया मेमोरियल हॉल, जिसका निर्माण महारानी विक्टोरिया के मृत्यु पर लॉर्ड कर्जन के द्वारा ये बनाने का सलाह दिया गया था। 1906 से 1921 के बीच में यह बनाया गया था, जो रानी विक्टोरिया को समर्पित स्मारक है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन तक चलते हैं। डीआरडीओ द्वारा विकसित आकाश क्या है? जो आकाश है वो क्या है? ये जो आकाश है वो सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, ठीक है। यह जो मिसाइल है वो 18,000 मीटर ऊंचाई तक मार कर सकता है और इसकी ऑपरेशन रेंज जो है वो 30 किलोमीटर तक है, ठीक है। ये मार करेगा 18,000 आपका मीटर तक ऊंचाई में मार कर सकता है। आकाश, नाम ही आकाश, यानी सतह से हवा में मार करता है। आकाश में क्या, आकाश तो ऊपर रहता है, तो वही सतह से हवा में मार करता है आकाश मिसाइल, ठीक है। अब मूव करते हैं 29 क्वेश्चन, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है आपका। भारत पाकिस्तान कारगिल युद्ध का कोड नाम क्या था? तो भारत पाकिस्तान कारगिल युद्ध का कोड नाम ऑपरेशन विजय था, ठीक है। कारगिल युद्ध कब हुआ था? तो ये 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था। और किस किस देश के बीच में हुआ था? भारत और पाकिस्तान के बीच में कश्मीर के कारगिल जिले में ये हुआ था, ठीक है। कारगिल युद्ध, इसका नाम था ऑपरेशन विजय, कोड नेम था। अब मूव करते हैं लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित एजेंटों में कौन सा पेयजल की शुद्धि के लिए उपयुक्त है? ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो कि पेयजल के लिए शुद्धिकरण होता है, सबसे अच्छा एजेंट होता है, जैसे आपका Cl2 होता है।
ये था आप लोग का थर्टी क्वेश्चंस का सेशन। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, अपने दोस्त यारों में शेयर करो। जो भी ntpc के एग्जाम देने वाले हैं उन सारे लोगों में शेयर करो। जितने लोग देखेंगे, जितने लोग लाइक करेंगे, जितने लोग कमेंट करेंगे, मेरा एनर्जी उतना ही बूस्टअप होगा। तो मैं मेहनत कर रहा हूं भाई, आप भी मेहनत करो, आप एग्जाम में अच्छा करो, आप लोगों में शेयर करो, लोग अच्छा करें, इससे बढ़ के मुझे और कोई खुशी नहीं है, ठीक है। तो आप लोग लाइक करो, शेयर करो, जो करना सब करो, लेकिन करो, ठीक है। उसके बाद से जो भी लोग ntpc का टेस्ट देना चाहते हैं, ये जो मैं क्वेश्चन आज कराया हूँ टॉप थर्टी क्वेश्चन, उसका हर दिन हमारे Telegram ग्रुप पे टेस्ट भी होता है। तो जो लोग भी इच्छुक हैं टेस्ट देना, जैसे आप, आप लोग पढ़ लिए, पढ़ लिए तो आपको तो वह भी सबको पता चला गया, लेकिन अगर जो आप टेस्ट लगाते हो तब तो पता चलेगा कि मुझे कितना क्वेश्चन याद हुए, कितना क्वेश्चन नहीं याद हुए। अगर जो वो क्वेश्चन याद नहीं हुए आप टेस्ट लगा लोगे तो आपको वो सारे क्वेश्चन यहीं याद हो जाएंगे। तो आप लोग आए और टेस्ट भी दें। तो वीडियो क्लास तक बने रहने के लिए बहुत बहुत आभार। मिलते हैं बहुत जल्द। जय हिंद।